Hi friend, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे आम का छुन्दा, जो कि गुजरात का बहुत ही फेमस और traditional डिश है। और ये अचार जो खाने में बहुत टेस्टी बनता है, इसको हम इंस्टेंट बनाएंगे, वो भी कढ़ाई में। और आप एक साल तक इसको स्टोर करके रख सकते हो, कोई ख़राबी नहीं होगा। और ये खाने में बहुत टेस्टी बनता है, बिना तेल का भी बना हुआ है, आप व्रत वगैरह में भी खा सकते हो। और ये जो छुन्दा है ये पराठे के साथ और थेपले के साथ खाने में बहुत टेस्टी बनता है। तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है आधा किलो आम। इसको मैंने अच्छे से धो के पोंछ लिया है, क्योंकि इसमें पानी बिल्कुल भी एक बूंद भी नहीं होना चाहिए, तो हाथ भी पूरा सूखा होना चाहिए। तो मैंने सारे आम को इस तरह से साफ कर लिया है, इसका छिलका निकाल दिया है। जब भी आप छुन्दा बनाएं तो आम बिल्कुल ताज़ा होना चाहिए और ज़्यादा जो पीला पीला आम होता है उस टाइप का नहीं होना चाहिए, इस तरह का होना चाहिए। तो मैंने एक आम को ग्रेट कर लिया है। इस तरह का ग्रेटर हर घर में होगा। अगर आपके पास थोड़ा सा मोटा साइज का ग्रेटर हो तो उससे कीजिएगा, बहुत अच्छा रहता है। तो यहीं पर मैंने सारे आम को ग्रेट कर लिया गया इस तरह से। देखिए अब इसमें मैं डाल रही हूँ चीनी, लगभग हो जाएगा टू टेबल स्पून, और हल्दी डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून। और ये बहुत ही इंस्टेंट बन के रेडी होगा। अगर आप इसको पूरा ट्रेडिशनल तरीके से बनाना चाहते हो तो यहीं पर आप सारे मिश्रण को मिलाकर आप एक कंटेनर में स्टोर करके धूप में बिठा दीजिएगा आठ से दस दिन के लिए, तो बन जाएगा। तो हम इसको इंस्टेंट ही बनाएंगे। तो यहीं पर मैं ले रही हूँ चीनी, पिसी हुई चीनी। जितना आम है, मतलब हमारा आधा किलो आम था, उसको साफ करने के बाद चार सौ ग्राम हो गया, तो उसी हिसाब से मैं ले रही हूँ पाँच सौ ग्राम चीनी, क्योंकि ये थोड़ा खट्टा है तो इसलिए सौ ग्राम ज़्यादा ले रही हूँ मैं पिसी हुई चीनी। थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से हम मिला देंगे और आप कितना मीठा खाते हो उसी हिसाब से लीजिएगा। तो हम सारे चीनी को इस तरह से मिला दिए हैं। तो कढ़ाई को मैंने गरम करने के लिए छोड़ दिया था, कढ़ाई हमारा गरम हो चुका है। तो सारा मिश्रण को हम इस तरह से डाल देंगे। इसमें तेल की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन खाने में बहुत ही बढ़िया बनता है, तो ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। तो इसको हम इस तरह से मीडियम फ्लेम में चलाते हुए बीच-बीच में पकाएंगे। देखिए कितना सारा पानी निकल रहा है। ये, ये जो अचार है बच्चे लोग बहुत ही प्यार से खाते हैं, बहुत ही इंटरेस्ट के साथ इसको खाना पसंद करते हैं, तो ज़रूर घर पे बनाइएगा। तो दस मिनट के बाद मैं दिखा रही हूँ, देखिए इससे जो पानी था वो आधा सूख चुका है। तो फिर और दस मिनट इसको हम पकाएंगे।
देखिए इसमें जो पानी है ये लगभग सूख चुका है। तो देखिए मैं दिखा रही हूँ, ये ये चिपचिपा हो चुका है, एक तरह का हो चुका है। अब इसी स्टेज पर हम डाल देंगे जीरा का पाउडर। लेकिन जीरा जो है हमारा भुना हुआ चाहिए, लेकिन दरदरा सा कुटा हुआ चाहिए, तभी जाके खाने में अच्छा लगता है। और यहीं पर मैं डाली हूँ टू टेबल स्पून जितना जीरा का पाउडर। इसको अच्छे से मिला देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल मैंने लो ही रखा है। तो यहीं पर मैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ, वन एंड हाफ टी स्पून जितना। अब इसको अच्छे से मिला देंगे। और इतने से चूंदा बनाने के लिए हमको लगा है आधा घंटा। अगर आप धूप में मिठा कर बनाना चाहते हो तो लग जाएगा आठ से दस दिन, लेकिन वो traditional तरीके से होता है, बहुत ही अच्छा बनता है। तो अगर आपके पास टाइम हो तो उस तरह से बनाइएगा, अगर इंस्टेंट बनाना चाहते हो तो इस तरह से बनाइएगा। तो देखिए हमारा चूंदा जो बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी हुआ है। ये ठंडा हो चुका है, तो इसको हम अभी स्टोर कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने ले लिया है एक कांच का बर्तन, तो उसमें हम स्टोर कर देंगे। अगर ये रेसिपी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मुझे एक लाइक कर दीजिएगा छोटा सा। इस तरह का चूंदा जो साल भर टिकेगा, कोई खराबी नहीं होगा, लेकिन इसको आप फ्रिज में मत रखिएगा, इस तरह से रखिएगा। तो मैंने सारा चूंदा को इसमें स्टोर कर लिया है। इसमें कम मेहनत है और कोई मसाला का ज़रूरत नहीं है, कम सामान में बन के रेडी हो गया हमारा traditional गुजरात का चूंदा, जो खाने में बहुत टेस्टी होता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलती रहूँगी न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you, thank you for watching.